सोयाबीन की फसल हो रही खराब। जी हाँ, मौसम विभाग के द्वारा एक महीना पहले प्रकाशित आंकड़ों में बताया गया कि मराठवाड़ा संभाग में नांदेड़ जिले में सर्वाधिक वर्षा हुई, लेकिन किसानों का कहना है कि वास्तव में जिले में इतनी बारिश नहीं हुई है। जानकारी के मुताबिक 10 अगस्त के बाद से इस क्षेत्र में बारिश की बूंद तक नहीं हुई। नतीजन बिना बारिश के खरीफ सीजन की सोयाबीन, उड़द, मूंग, कपास जैसी फसलें सबसे ज्यादा प्रभावित हो रही है। मराठवाड़ा में किसान सबसे ज्यादा सोयाबीन की खेती करते हैं, लेकिन इस साल किसानों ने कपास की खेती पर भी ध्यान दिया है। खरीफ का मौसम बारिश पर निर्भर करता है, लेकिन पिछले दो महीने में तीन बार मानसून में हो रहे बदलाव से किसान काफी परेशान है। इसीलिए न केवल खरीफ की बुआई नियमित समय पर नहीं की गई, बल्कि अब ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं कि प्रकृति की बेरुखी फसल की वृद्धि और उत्पादन को प्रभावित कर सकती है। वहीं विदर्भ में भारी बारिश से किसान परेशान हैं, तो वहीं मराठवाड़ा में किसान बारिश का इंतजार कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि इस खरीफ में फसलों का बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। किसान चिंतित है कि आखिर कैसे हो पाएगी खेती। इस साल जुलाई के महीने में ही राज्य में मानसून सक्रिय हो गया था। बारिश देर से आई लेकिन भरपूर हुई, इसलिए किसानों को उम्मीद थी कि फस, खरीफ सीजन की फसलें खिलेंगी और उत्पादन बढ़ेगा, लेकिन पिछले 20 दिनों से नांदेड़ जिले और मराठवाड़ा में बारिश नहीं हो रही है, इसलिए इसका फसलों पर प्रभाव पड़ना शुरू हो गया है। हालांकि मराठवाड़ा के कुछ जिलों में हल्की बारिश हुई है। आपको बता दें कि सोयाबीन खरीफ मौसम की प्रमुख फसल है। किसानों की अर्थव्यवस्था इसी फसल पर निर्भर करती है। मराठवाड़ा में सबसे बड़े क्षेत्र में बोई जाने वाली फसल सोयाबीन है, लेकिन इस समय बढ़ती गर्मी के कारण फसलों पर असर हुआ है। फसलें पीली पड़ रही हैं और अब जरूरत के समय बारिश न होने से उत्पादन में गिरावट आना तय है। इस साल भी मराठवाड़ा में सर्वाधिक रकबे में सोयाबीन की बुआई की गई है और इससे इस फसल को सबसे ज्यादा नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। Bureau report, market times TV.